Hello everyone, welcome back to my channel और मेरे चैनल का नाम है वर्षा ब्यूटी केर दुबाय करते हूँ आप सब अच्छे होंगे दोस्तों आज मैं आपसे शेर करने जा रही हूँ आले भटकाई या इंस्पाइड मेकप लुक आशा करते हूँ आपको पसंद आएगा और पसंद आए तो तो वो भी सुरू बताईगा कमेट करके तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं मैंने मेकप लुक कैसी किया है और हाँ गाईस आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो स्वागत आपका मेरे चैनल पर और प्लीस गाईस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में जबल बटन इसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी न्यू वीडियो मिसना हूँ तो चले दोस्तों देख लेते हैं मैंने मेकप लुक कैसी किया है यहाँ पर मैं सबसे पहले लगा रहे हूँ अपने फेस पर मॉश्यो राइजर नेक्स में यहाँ पर लगा रहे हूं डब ब्यूटी का फेस प्राइमर और आज के मेकप लुक की खास बात यह है कि मैंने यह लुक क्रिएट किया है पॉंड्स बीबी क्रीम की हेल्प से तो यहाँ पर मैं लगा रहे हूँ पॉंड्स की बीबी क्रीम और अब मैं इसे एक फ्लफी ब्रश की हल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगे आप चाहें तो इसे finger के help से भी blend कर सकते हैं, बहुत easily blend हो जाती है, यह नेक्स में यहाँ पर कर रही हूँ लेक में loose powder के help से अपनी BB cream को अच्छे से से सेट इसके बाद में यहाँ पर लगा रही हूँ अपने dark circles को हाइड करने के लिए मेक का concealer और अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ small flat brush और इसकी help से मैं अच्छे से concealer को blend कर लूँगी, कुछ इस तरीके से जैसा कि आप देख सकते हो नेक्स में यहाँ पर लगा रही हूँ जैकले निल पैलेट से dark brown color का shade लूँगी और इसकी help से मैं अपने eyebrows को फिल कर रही हूँ और इसमें आप देख सकते हैं गाईस इस लुक में आल्या भट के जो eyebrows हैं वो काफी dark उन्होंने फिल की हुई है और बहुती simple और बहुती natural makeup की हुए है इस पिक में उन्होंने आप देख सकते हो So guys पहले मैंने लिया था जैकले निल पैलेट से dark brown color का shade अपनी crease line पर place करते हुए से अच्छे से blend किया था उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ डा बीटी के palette से dark burgundy color का shade लोंगी और इसे पूरी highlight पर इस तरीके से लगा लोंगी So next मैं यहाँ पर ले रही हूँ guys आप देख सकते हो blue heaven की काजल ली है मैंने यहाँ पर और पहले मैं अंदर की दरफ इसे fill करूँगी अपर lash line पर और इसके बाद मैं eyeliner लगाऊंगी इसी काजल की help से और guys आप देख सकते हो आले भट ने बहुत ही पतला सा eyeliner ड्रो किया हुआ है बिल्कुल पता भी नहीं चल रहा है इस तरीके से उनोंने अपर lash line के साथ उसे टच करते हुए इस तरीके से eyeliner को लगाया हुआ है तो यह देखे मैं अभी बिल्कुल पतला सा eyeliner यहां पर ड्रो कर रही हूँ इसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मेबलेन का mascara अब चाहे तो falses भी लगा सकते हैं बट आले भट ने इसमें कोई भ लगाया हुआ है आप देख सकते हो इसके बाद मैं सेम हुटबुटी के पैलेट से बर्गंडी कलर का शेड लोंगी और एक स्मॉल पैंसिल प्रश की हल्प से में लोड लैश लाइन पर इसे लगा लोंगी ब्लेंड करते हुए कुछ इस तरीके से जैसा कि आप देख सकते ह इसके बाद मैं अबने फेस को छान्ट और करूंगी next में यहां पर लगा रहे हुँ swiss beauty के बलश बैलेट से औरेंच कंटा बलश में यहां पर लगा रहे हुँ next में यहां पर लगा रहे हुँ highlighter सब्सक्राइब लगा लिया है और हमें यहां पर लगा रहे हूं न्यूट औरेंज कलर है यह आप देख सकते हो हो सकता आपको कैमरा में तोड़ा और ज्यादा डार्क नजर आएगे बट यह बिल्कुल न्यूट औरेंज सा शेड है क्योंकि आले अबटने भी यहां पर आशागरती आपको पसंद आया होगा और पसंद आये तो प्लीज गाइस मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलेगा कमेंट करके जरू बदाएगा कि आपको मेरा मेकप लूग कैसा लगा और गाइस आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेस्बूक और इंस्रग्राम मैं मिलती हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाए टेक के लिए लव यू ओल